अयोध्या में राम मंदिर का क्षेत्रफल बहुत बड़ा है, जो कुल चहल एकड़ में फैला हुआ है। मंदिर का निर्मित क्षेत्र प्रभावशाली सत्तावन हजार चार सौ वर्ग फुट है, जो वास्तुशिल्प प्रयास की भव्यता और पैमाने को दर्शाता है। मंदिर का भौतिक आयाम उल्लेखनीय है, जिसकी कुल लंबाई 360 फीट और चौड़ाई 235 फीट है। शिखर सहित मंदिर की ऊंचाई 161 फीट तक पहुंचती है। यह विशाल संरचना तीन मंजिलों में फैली हुई है। प्रत्येक मंजिल की ऊंचाई 20 फीट है। मंदिर की नींव पर्याप्त संख्या में स्तंभों पर टिकी हुई है। भूतल पर 160 स्तंभ है, जबकि पहली मंजिल 132 स्तंभों पर टिकी है। जटिल डिजाइन और विवरण प्रदर्शित करने वाली दूसरी मंजिल चौहत्तर स्तंभों द्वारा समर्थित है, जो मंदिर की समग्र स्थिरता और सौंदर्य शास्त्र में योगदान करती है। कुल तीन मंजिल वाले इस मंदिर का डिजाइन 20 फीट की ऊंचाई वाला है। स्थान का यह विचारशील वितरण विभिन्न कार्यात्मक और औपचारिक क्षेत्रों को शामिल करने की अनुमति देता है, जो मंदिर की बहुमुखी प्रतिभा और उद्देश्य में योगदान देता है। अपने धार्मिक महत्व से परे राम मंदिर की कल्पना एक सांस्कृतिक केंद्र के रूप में की जाती है। ध्यान के लिए शैक्षिक स्थानों और क्षेत्रों का समावेश आध्यात्मिक, सांस्कृतिक और शैक्षिक गतिविधियों को बढ़ावा देने में मंदिर की भूमिका के लिए एक समग्र दृष्टिकोण को दर्शाता है। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण स्टील या लोहे के उपयोग से परहेज करके एक अनूठा दृष्टिकोण अपनाता है। इसके बजाय परियोजना पारंपरिक निर्माण सामग्री का उपयोग करती है, जो सदियों पुरानी निर्माण प्रथाओं के साथ संरेखित होती है और स्थिरता के प्रतिबद्धता प्रदर्शित करती है। मुख्य मंदिर की संरचना राजस्थान के भरतपुर जिले से प्राप्त बंसी पहाड़पुर गुलाबी बलुआ पत्थर से बनी है। मंच में ग्रेनाइट पत्थरों का उपयोग किया गया है, जो मंदिर के लिए एक टिकाऊ और लचीली नींव प्रदान करता है। ग्रेनाइट का उपयोग संरचनात्मक ताकत जोड़ता है, जो मंदिर की समग्र दीर्घायु में योगदान देता है। जराई कार्य के लिए सफेद मकराना संगमरमर और रंगीन संगमरमर और निर्माण में विशेष ईंटें शामिल है, जिन्हें रामशिला के नाम से जाना जाता है, जिन पर श्री राम शिलालेख है। माना जाता है कि ये ईंटें राम सेतु के निर्माण में इस्तेमाल किए गए पत्थरों से प्रतीकात्मक समानता रखती है, जो मंदिर की आधुनिक शिल्प कौशल को प्राचीन प्रतीकवाद से जोड़ती है। शालिग्राम चट्टान नेपाल की गंडकी नदी में पाया जाने वाला एक पवित्र जीवाश्म निर्माण में शामिल है। हिंदू धर्म में प्रतिष्ठित शालिग्राम को भगवान विष्णु का प्रतीक माना जाता है, जो मंदिर में आध्यात्मिक आयाम जोड़ता है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का अनुमान है कि वास्तुशिल्प चमत्कार को साकार करने में तेरह आठ करोड़ खर्च किए जाएंगे। बताया गया कि राम मंदिर के निर्माण पर 5 फरवरी 2020 से 31 मार्च 2023 के बीच नौ करोड़ की लागत आएगी।